हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? HTET TGT PGT PRT के जितने भी कैंडिडेट एग्जाम देने वाले हैं, Admit card kaise download करेंगे, इस वीडियो में Admit card download करने की कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो Admit card को download करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में किसी भी ब्राउज़र को ओपन करना है। हमने क्रोम ब्राउज़र को ओपन किया है। फिर सर्च बार पर आना और वेबसाइट को टाइप करना है एग्जाम सरकारी रिजल्ट डॉट इन्फो। कुछ इस प्रकार से स्पेस देकर टाइप करना है, देन आपको सर्च कर देना है। जैसे टाइप करके सर्च कीजिएगा, यहाँ पर एग्जाम सरकारी रिजल्ट डॉट इन्फो का ऑफिशियली वेबसाइट शो कर रहा है। इस पर क्लिक करके वेबसाइट को ओपन करना है। स्क्रीन को स्क्रॉल करिएगा, न्यू अपडेट का सेक्शन देखने को मिल रहा है, यहाँ पर आना है और यहाँ पर आने के बाद फर्स्ट अपडेट देखने को मिल जा रहा है haryana htet admit card 2023 की अपडेट। तो इस अपडेट पे क्लिक करना है और इस अपडेट को ओपन कर देनी है। तो यहाँ पर एक ऐड आ गया, ऐड को क्लोज कर देना है। कुछ इस प्रकार से अपडेट ओपन हो चुकी है। स्क्रीन को स्क्रॉल करिएगा, इसमें काफ़ी Admit card से रिलेटेड शॉर्ट में डिटेल देखने को मिल जा रहा है, देखना चाहिएगा तो देख सकते हैं। तो Admit card download करने के लिए स्क्रीन को स्क्रॉल करके आनी है डायरेक्ट इंपॉर्टेंट लिंक के सेक्शन में। यहाँ पर आने के बाद download admit card के आगे क्लिक here का ऑप्शन शो कर रहा है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक here पे क्लिक करते ही यहाँ पर नया ऑफिशियली साइट ओपन हो जाएगा। इसमें Admit card download करने के लिए कैंडिडेट को यहाँ पर लॉगिन करना पड़ेगा। इसके लिए यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर, फिर पासवर्ड फिल करनी होगी। पासवर्ड में आपको डेट ऑफ बर्थ और नाम के कैपिटल दो अक्षर फिल करनी होगी। आपका बर्थ उन्नीस सौ निन्यानवे, छब्बीस पाँच उन्नीस सौ निन्यानवे का है तो छब्बीस पाँच उन्नीस सौ निन्यानवे और रीमा नाम है तो आर आई फिल करनी होगी। फिर कैप्चर कोड फिल करना होगा एंड देन आपको साइनिंग का ऑप्शन शो कर रहा है, इस पर क्लिक करना होगा। साइनिंग करते ही कुछ इस प्रकार का नया प्रीव्यू ओपन हो जाएगा जिसमें पूरी डिटेल्स आपकी दी रहेंगी एंड देन साइड में यहाँ पर Admit card का ऑप्शन देखने को मिल जा रहा है। आप सभी को सिंपली इस पर क्लिक करना होगा। download admit card पे क्लिक करते ही आपका Admit card कुछ इस प्रकार से डाउनलोड हो जाएगा। बस यही प्रोसेस है Admit card download करने की।